नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्सकाई कई बार शांत रहने और बहुत कोशिश करने के बाद भी रिलेशन्शिप में सब कुछ ठीक नहीं हो पाता इसका संबंध आपकी राशी से हो सकता है आज हम आपको उन राशियों के बारे में बदाने जा रहे हैं जिनकी तलाक की संभावना ज्यादा होती है शादी को सफल बनाने के लिए बहुत सारे धैरे आपसी समझ और समझोते की जरूरत होती है तो शली जानते हैं उन राशियों के बारे में जिनका शादी का रिष्टा तूटने की संभावना ज्यादा रहती है वरिशव राशी के लोगों को बेपनहा मुहबत की चाहत होती है ये लोग अपने कामों की जिम्मदारी उठाने से बश्चते हैं और हमीशा यही उमीद करते हैं कि इनका पार्टनर इन्हें माफ कर दे और इन्हें प्यार करे इस वजह से इनका रिष्टा खत्म हो सकता है वही दूसरी और ना कहने के बजाए ये लोग जूट का सहारा लेते हैं इन जातकों को प्यार में कमजोर होने का खत्रा उठाना चाहिए क्योंकि ये रिलेशनशिप में बहुत जरूरी होता है मितुन राशी के जातक अपनी बात को सही साबित करने में लगे रहते हैं ये असल में अपने रिष्टे में किस चीज की जरूरत है इस पर गौर फर्माने की जगा सामने वाले की खुशामत करने में लगे रहते हैं वही निर्णे लेने में भी इन्हें दिक्कत आती है अपने पार्टनर के आसपास ना होनी पर इनका दिमाग बिलकुल ठीक चलने लगता है इन्हें अपने रिलेशनशिप में हर चीज पर गौर फर्माना चाहिए कुम राशी के जातेकों का दिल बहुत बड़ा होता है और ये हमेशा रिष्टे में रहना पसंद नहीं करते हैं इन्हें समझना चाहिए कि कभी-कभी लोग इनके अच्छे और द्यालू सभाव का फाइदा भी उठा सकते हैं ये आसानी से किसी के भी प्यार में पढ़ जाते हैं जो की इनके स्वभाव से मेल नहीं खाता जिन्हें प्यार की तलाश होती है ये अपने सौमे विवहार के कारण उनके पास खिचे चल जाते हैं इनकी यही आदत इनके डिलेशनशिप में खत्रा बन जाती है मीन राशी की लोग हर पल को जीना चाहते हैं ये बहुत आसानी से किसी के भी प्यार में पढ़ जाते हैं और उसके आगे के परिणाम के बारे में भी नहीं सोचते ये दूसरों की चाहत को समझते हैं और अपने पार्टनर की गलत बातों को भी नजर अंदास कर देते हैं ये ऐसे इनसान से भी प्यार कर बैठते हैं जो इन्हें खुश नहीं रख पाता हो आपको समझना चाहिए कि दो लोगों के बीच एक खास कनेक्शन होना ज़रूरी है लेकिन कई बार इसके होने पर भी रिष्टा लंबे समय तक नहीं टिक पाता इस वीडियो में फिलहाल इतना ही लाइफस्टाल से जोड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहिए बोल्सकाय